her her mahadev फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Surekha bhakti Sagar. आपके मन में सवाल आते होंगे कि आखिर भगवान भोलेनाथ की पूजा किस प्रकार करें और कैसे करें, आज इसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर्व पर भगवान भोलेनाथ की पूजा खड़े होकर करनी चाहिए या बैठकर करनी चाहिए? पूजा करते समय हमारा मुख किस दिशा में होना चाहिए? भगवान भोलेनाथ के ऊपर चढ़े हुए प्रसाद को हमें ग्रहण करना चाहिए या नहीं? किस मंत्र से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक हमें स्वयं से करना चाहिए? भोलेनाथ की प्रसन्नता के लिए किन किन वस्तुओं का विशेष प्रयोग हमें करना चाहिए जिससे हमारी मनोकामना पूर्ण हो, भगवान भोलेनाथ की कृपा हम पर बनी रहे। महाशिवरात्रि का पर्व वर्ष 2023 में हमें कब मनाना है, 18 तारीख को या 19 को? इस तरह की बहुत सारी कन्फ्यूजन आपकी दूर होने वाली है। video बहुत ही हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग होगी, तो चलिए देर न करते हुए इस video की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व हमें कब मनाना है वर्ष 2023 में, पहले यही जान लेते हैं। तो देखिए, महाशिवरात्रि का पर्व फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। जैसे कि चतुर्दशी तिथि तो हर महीने आती है, एक शुक्ल पक्ष में तो एक कृष्ण पक्ष में। जो जो कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी होती है वो फाल्गुन मास की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि नाम से जानी जाती है। इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव के मिलन का भी दिन कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि उनका विवाह इसी दिन हुआ था। ये दिन अपने आप में भी एक खास दिन हो जाता है। आप अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान भोलेनाथ का अभिषेक पूजन जरूर करें। आप चाहें तो फल और जल से भी पूरा दिन और रात्रि बिता सकते हैं। आप चाहें तो रात्रि के समय भोजन ग्रहण कर सकते हैं या आप रात्रि जागरण करते हुए अन्य जल का त्याग कर सकते हैं, जैसे आपकी श्रद्धा हो। आप इस दिन जरूर व्रत करें। पंच महाव्रतों में से एक व्रत महाशिवरात्रि का माना जाता है और वही पर अहम जानकारी, महाशिवरात्रि व्रत का उद्यापन भी नहीं किया जाता। जैसे सोमवार का सोमवार के व्रत में उद्यापन किया जाता है, लेकिन महाशिवरात्रि में कोई उद्यापन नहीं किया जाता, खाली व्रत रहा जाता है। तो आप निश्चित होकर महाशिवरात्रि व्रत जब तक आपसे सामर्थ्य हो सके आप जरूर किया करें, जरूर व्रत रहें। अब ज़्यादा लोगों का सवाल आता है कि हम घर में पूजा करें या मंदिर में पूजा करें। उससे पहले आप जानें कि महाशिवरात्रि का पर्व इस वर्ष 2023 में कब मनाना है और कौन सी तारीख में को मनाना है। तो देखिए, 18 फरवरी को महाशिवरात्रि का पर्व मनाना है, जो हमारे लिए बेहद शुभ माना गया है। और शाम से आपको चतुर्दशी तिथि भी प्राप्त हो रही है, यानी कि त्रयोदशी के बाद चतुर्दशी प्राप्त हो तो ऐसी मान्यता है कि रात्रि के समय जब हमें चतुर्दशी प्राप्त हो उसी तिथि को हमें ग्रहण करना चाहिए। ऐसा हमें 18 फरवरी को प्राप्त हो रही है। आप इस दिन दो दो व्रतों का, दो दो त्योहारों का लाभ उठा सकते हैं, यानी कि त्रयोदशी और चतुर्दशी दोनों का। आपको दिन भर व्रत करना है, संध्या के समय भगवान भोलेनाथ की पूजा करनी है पंचोत्सव विधि से। और आप जैसे जानते हैं भगवान भोलेनाथ की पूजा चारों प्रहर कर सकते हैं। आप अपनी सुविधा अनुसार कभी भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया, आपके मन में संशय है कि पूजा खड़े होकर करनी चाहिए या बैठकर। तो देखिए, भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग पर हमें हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जो भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग होती है ना, उससे हम डिसाइड कर सकते हैं कि खड़े होकर करना है या बैठकर। जो पिंडी ज़मीन से टच होती है तो हमें बैठकर पूजा करनी चाहिए। वही पर जो स्टैंड पर जो डमरू की आकृति वाला भगवान भोलेनाथ का शिवलिंग होता है, वहाँ पर हमें खड़े होकर भोलेनाथ की पूजा करनी चाहिए। ये आपका क्लियर हो गया।
अब दूसरा सवाल है कि भगवान भोलेनाथ की पूजा में क्या विशेष इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि भगवान भोलेनाथ का जल अभिषेक बहुत प्रिय है, बिना अभिषेक के उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है। आपको अभिषेक तो करना ही करना है, आप जल से करें, कच्चे दूध से करें या पंचामृत से करें। वहीं पर धन वृद्धि के लिए आप गन्ने के रस से अभिषेक करें या संतान प्राप्ति के लिए कच्चे दूध में शक्कर मिलाकर अभिषेक करने की भी बात कही गई है। आप इन किसी से कोई सी चीज़ से आप कर सकते हैं, या दूध, लस्सी, गन्ने का रस आदि से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं मंत्रों की। मंत्रों की बात करें तो आप शिव पंचाक्षर मंत्र से कर सकते हैं, जैसे ओम नमः शिवाय। आप चाहें तो पंडित को घर बुलाकर मंत्रों द्वारा अभिषेक करवा सकते हैं या फिर मंदिर जाकर स्वयं भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ की जो चीज़ प्रिय है उनका इस्तेमाल पूजा में आपको जरूर करना चाहिए, जैसे बेलपत्र, समीपत्र, मदार के पुष्प। अपनी मनोकामना पूर्ण हेतु आपको बट के पत्ते यानी कि वड़ का पत्ता होता है ना, उस पर काले तिल और शहद लगाकर भगवान भोलेनाथ के चरणों में आपको जरूर रखना चाहिए। अब लोगों का एक और सवाल होता है कि भोलेनाथ की पूजा में क्या हल्दी कुमकुम ये चीज़ें इस्तेमाल नहीं करते, क्या करनी चाहिए? तो अब मैं आपको बता दूं, जो शिवरात्रि का दिन होता है ये खास होता है, क्योंकि इस दिन भगवान भोलेनाथ और शिव पार्वती का विवाह हुआ था। तो इस दिन हल्दी, कुमकुम, गुलाल जरूर लगाएं। रोज की पूजा से हटके महाशिवरात्रि की पूजा होती है, इसलिए आपको ये सारी चीज़ें चढ़ाने की अनुमति है, लेकिन शिवलिंग पर ना चढ़ाएं। जो भगवान भोलेनाथ की वेदी होती है जिसे अर्घा कहा जाता है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको चढ़ा देनी है। इस तरह से जब भी आप भोलेनाथ का अभिषेक करें, पूजा करें, तो आपको भोलेनाथ की पूजा में इन छोटी छोटी चीज़ों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। कई लोगों का सवाल होता है कि भोलेनाथ पर चढ़े प्रसाद को हमें ग्रहण करना चाहिए या नहीं। तो देखिए, भोलेनाथ का जो शिवलिंग पर होता है उनकी पिंडी पर हम लोग कुछ विशेष चीज़ें चढ़ाते हैं, जैसे काले तिल, अखंडित अक्षत, जिसे हम आप सब लोग चावल बोलते हैं, अक्षत को खाने में चावल बोलते हैं, पूजा के लिए हमेशा चावल को अक्षत नाम से ही बोलते हैं। और बेलपत्र, धतूरा, भांग, ये सारी चीज़ें भगवान को प्रिय हैं। जैसे आप ये सारी चीज़ें शिवलिंग पर चढ़ा रहे हैं तो इसका इस्तेमाल वैसे भी हम लोग नहीं करते, हम भांग धतूरा तो नहीं खाएंगे प्रसाद में, तो नहीं करते। और जो भोग प्रसाद हम लगाते हैं, दूध से बनी मिठाइयाँ वगैरह, वो थाली में करके लगाते हैं, पात्र में लगाते हैं, वो प्रसाद आप ग्रहण कर सकते हैं। यानी कि थाली में ही ऐसे भगवान को भोग लगा के थाली में रखे हैं तो उसे हम प्रसाद के रूप में ले सकते हैं। शिव पिंडी पर चढ़ा हुआ भोग प्रसाद आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए। जो वहाँ के सन्यासी या पंडित पुजारी होते हैं उनका हक होता है, जो पिंडी पे चढ़ाया जाता है, जो शिव की पिंडी पे चढ़ाया जाता है, उनकी मान्यता होती है कि उस प्रसाद को ग्रहण करने के लिए यदि आप अलग से फल मिठाइयाँ शिव की पिंडी पे न चढ़ा के शिव की वेदी होती है ना, उस पर चढ़ा रहे हैं तो आप ग्रहण कर सकते हैं। जो नीचे होते हैं शिवलिंग के, उसे वेदी बोलते हैं, आप वहाँ चढ़ा सकते हैं। उस प्रसाद को आप खुद ग्रहण कर सकते हैं, ले सकते हैं। अब बात करते हैं मंत्रों की। मंत्रों की हम बात करें तो शिव रुद्रांश का पाठ कर सकते हैं, शिव स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, शिव पंचाक्षर का मंत्र का जप कर सकते हैं। इस तरह से अलग अलग चीज़ों से हम भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। और वहीं पर यदि आप व्रत कर रहे हैं तो तो आप घर में पूजा करना चाहते हैं तो आप घर में भी कर सकते हैं। शिवलिंग पर करना चाहते हैं तो अभिषेक कैसे करना चाहिए ये आप अच्छी तरह समझ चुके हो, मैंने सब बता चुकी हूँ। इस तरह से इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हुए भगवान भोलेनाथ की पूजा करें महाशिवरात्रि पर्व पर और अपनी मनोकामना जरूर पूर्ण करें। विशेष सामग्री की हम बात करें तो आप गन्ने के रस में जल मिलाकर अभिषेक कर सकते हैं, कच्चे दूध से कर सकते हैं और सबसे उत्तम माना जाता है कच्ची लस्सी, यानी काले तिल, दूध, जल और शक्कर, इनको मिक्स करके भगवान भोलेनाथ को आप चढ़ा सकते हैं मंत्रों के साथ। मंत्रों का चढ़ा करके आप स्वयं भगवान भोलेनाथ को चढ़ा सकते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ण होने की कामना कर सकते हैं। आज की video में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे video को लाइक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।